बंगाल की चुनाव की आंदी थम सी गई है अब देखते हैं सत्ता की बारिश किस पर होती है दो मई को चुनाव के नतीजे आने वाले हैं एक्जिट पोल के अनुसार बंगाल में एक बार फिर ममताम इनर्जी की सरकार बनती दिख रही है आईए अब हम बंगाल के चुनाव के घमासान पर एक नजर डालते हैं ममताम इनर्जी की TMC सरकार बंगाल में पिछले 9 साल से बंगाल पे राज करती रही है एक बार फिर उनकी सरकार आती दिख तो रही है अगर हम वोटिंग की बात करें तो पिछली बार की वोटिंग से इस बार की वोटिंग में कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है पिछली बार भी 80 फिजदी वोटिंग हुई थी और इस बार भी लगबग इसी के आजपास वोटिंग हुई है अब जराब बात करते हैं किसको कितनी सीट मिल सकती है एक्सपर्ट की माने तो TMC यानी ममताव एनरजी की सरकार को 170 से 180 सीटे मिलने का अनुमान है वही अगर BGB की बात करें तो लगबग उन्हें 100 से अधिक सीटे मिल सकती है अगर हम कॉंग्रेस की बात करें बंगाल में कॉंग्रेस कहीं दिखी ही नहीं रही थी वहीं अगर लेफ्ट की बात करें तो जो पार्टी हमेशा से दूसरे नमबर पर दिखती थी वो अब अपने सीटे बचाने में लगी हुई है अब ज़रा हम जानते हैं कि जो बीजबी पिछली बार दो से तीन सीटों पर ही सिमट गई थी वो अब सो सीटों से अधिक कैसे पहुँच पा रही है ज़रा एक नजर हम इस पर भी डालते हैं एक्सपर्ट का कहना है कि RSS 2014 से ही सक्रिय थी और लगातर पार्टी का परचार बंगाल में कर रही थी उसी के कारण बीजबी की सो से अधिक सीटे आने की उमीद है यह तो सिर्फ एक अनुमान है असली नतीजे तो दो मई को पता चलेंगे और भी खबरों के लिए बने रहे और थमनीज के साथ